Hello English learners, phrasal verbs की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है, जिसका आज है Day-8. तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं और जो चैनल पर न्यू है उनके लिए समझना ज़रूरी है कि phrasal verbs होते क्या हैं। जब वर्ब के साथ प्रेपोजिशन या फिर एडवर्ब जुड़ जाता है तब phrasal verb बन जाता है और वर्ब अपने रियल मीनिंग को छोड़कर कुछ और ही मीनिंग देती है। जैसे गिव, गिव एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है देना। जैसे ही इसके साथ एक प्रपोजिशन जुड़ता है अप, तो गिव अप बन जाता है और गिव अप का मीनिंग होता है कोशिश करना छोड़ देना या त्यागना। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि phrasal verbs को समझना कितना ज़रूरी है, क्योंकि जो दिखता है वैसा मीनिंग नहीं होता, मीनिंग कुछ और ही होता है। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कुछ वर्ब से रिलेटेड phrasal verbs. पहला है कास्ट। कास्ट का मीनिंग होता है फेंकना या ढालना और इसकी तीनों फॉर्म्स कास्ट, कास्ट, कास्ट ही होती हैं, first, second, third form. Next word है Catch. Catch एक नाउन भी होता है और जब ये वर्ब का काम करता है तब इसका मीनिंग होता है पकड़ना या रोकना। इसकी first form catch, second caught और थर्ड भी कॉट ही होती है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कोप। कोप का मीनिंग होता है किसी का सामना करना, ज़्यादातर मुसीबतों का सामना करना, किसी का डटकर मुकाबला करना। फर्स्ट फॉर्म कोप, सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम होती है, कोप्ड, कोप्ड। चलिए शुरू करते हैं इनसे रिलेटेड phrasal verbs. फर्स्ट है कास्ट अवे। कास्ट माने फेंकना, अवे माने दूर, यानी कि कोई चीज़ जब बेकार होती है तो उसे हम फेंक देते हैं। थ्रो अवे एज यूजलेस, किसी चीज़ को बेकार समझकर फेंक देना। सेंटेंसेस देखिए, इसका यूज़ प्रॉपर समझ जाएंगे कहाँ हमें ये यूज़ करना है। एग्जाम्पल्स लेते हैं। Don't cast away these old books, इन पुरानी किताबों को मत फेंको। Don't cast away. Next sentence, you should cast away all your worries. आपको अपनी सारी चिंताएं दूर कर देनी चाहिए, यानी कि आपको क्या कास्ट अवे करना चाहिए, अपनी चिंताओं को, इन्हें फेंक देना चाहिए। Okay, next sentence, what would you do if you were cast away on an island. अगर आपको किसी टापू पर फेंक दिया जाए तो आप क्या करेंगे? जैसे कि कास्ट की तीनों फॉर्म सेम होती है। You were cast away, ये पैसिव फॉर्म है। You should never cast away your time, आपको अपना समय कभी नहीं गंवाना चाहिए, कास्ट अवे नहीं करना चाहिए, यानी कि उसे बेकार नहीं करना चाहिए। Next phrasal verb cast off. Cast off का मीनिंग होता है किसी से छुटकारा पाना या किसी चीज़ को छोड़ देना। वैसे इसके कई सारे मीनिंग होते हैं। सबसे पहले छोड़ देना के मीनिंग में इसका एक सेंटेंस देखते हैं। एग्जाम्पल से ही समझ में आएगा कि किस मीनिंग में हमें कौन सा phrasal verb यूज़ करना है।
तो चलिए देखते हैं छोड़ देना का example. The snake casts off its old skin. सांप अपनी पुरानी खाल उतार देता है, यानी कि उसे छोड़ देता है, जिसे हम कैचुली बोलते हैं। अब एक मीनिंग और होता है कास्ट ऑफ का, वो होता है रस्सी खोलना। कोई डॉग है जो रस्सी से बंधा हुआ है, उसको खोलने के लिए cast off. He cast off his dog at once. उसने तुरंत अपने कुत्ते की रस्सी खोल दी। ऐसे ही जब नाव को किनारे पर रस्सी से बांध दिया जाता है और उसको खोलने के लिए भी कास्ट ऑफ का यूज़ होता है। They cast off their boats. उन्होंने अपनी नावों की रस्सियाँ खोल दी। नाव की रस्सी खोलने के लिए भी कास्ट ऑफ। एक और मीनिंग होता है सलाई में फंदे बंद करना। जब सलाइयों से निटिंग का काम होता है उसमें फंदों को बंद करना कास्ट ऑफ कहलाता है। सेंटेंस है कास्ट ऑफ सेवन स्टिचेस, सात फंदे बंद कर दो। नेक्स्ट phrasal verb देखते हैं कास्ट डाउन। कास्ट डाउन का मीनिंग होता है दुखी होना, चिंतित होना, यानी कि बहुत ज़्यादा दुखी होना। एक और मीनिंग होता है टू टर्न डाउनवर्ड, यानी कि नीचे झुकाना या झुकना या कुछ चीज़ गिरा देना या किसी को गिरा देना। सभी के एग्जाम्पल्स देखते हैं। चलिए लेते हैं पहला sentence. He was cast down by the sad news. Cast down यानी दुखी हो गया, वह दुखद समाचार से दुखी हो गया। जैसे उसे सैड न्यूज़ मिली वो कास्ट डाउन हो गया। नेक्स्ट देखिए, they cast down their weapons at last. आखिर में उन्होंने क्या किया, अपने हथियारों को नीचे गिरा दिया। आखिर में उन्होंने अपने हथियार डाल दिए। Fate may cast down the mightiest person. भाग्य शक्तिशाली व्यक्ति को भी गिरा सकता है, इसलिए भाग्य पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट phrasal verb है Catch एट। Catch का मतलब होता है पकड़ना, एट माने किसी चीज़ पर झपट कर पकड़ना, ग्रैब समथिंग यानी कि झपट कर पकड़ना। एक प्रोवर्ब है a drowning man will catch at straw. इसमें Catch एट का यूज़ हुआ है। हिंदी में कहा जाता है डूबते को तिनके का सहारा, यानी कि जो हेल्पलेस व्यक्ति है उसको जरा सी भी किसी से हेल्प मिल जाए तो वो बहुत बड़ी बात होती है उसके लिए, यानी कि उसको तो तिनका ही बहुत है। She caught at his collar. उसने उसका कॉलर पकड़ लिया और कॉलर झपट कर ही पकड़ा होगा, ग्रैब किया होगा उसे, Catch एट। पास्ट की बात थी इसलिए कॉट यूज़ हुआ था। नेक्स्ट देखिए catch आउट। Catch आउट का मतलब होता है कुछ पकड़ के बाहर ले आना, यानी कि कुछ खोज लेना, ढूंढ लेना। डिस्कवर और prove that someone is lying.
ये पता लगा लेना कि कोई व्यक्ति झूठ बोल रहा है। और एक मीनिंग और होता है परेशानी में पड़ना। तो पहले का सेंटेंस देखते हैं। They caught him out when they checked his story with his previous employer. जब उन्होंने उसके पिछले नियोक्ता के साथ उसकी कहानी की जांच की तो उन्होंने उसे पकड़ लिया, उसे कॉट आउट कर लिया। क्लियर? सेकंड फॉर्म, पकड़ लिया, caught out. We were caught out in the storm. यहाँ पे पढ़ने की बात होगी, हम किसी परेशानी में पड़ जाते हैं तब भी catch आउट का यूज़ करते हैं। हम तूफान में फंस गए। We were caught out in the storm. Next phrasal verb है catch up with. Catch up का मीनिंग होता है मिलना जुलना। किससे मिलना, इसलिए विद लग जाता है। एक टाइम के बाद किसी से मिलना और बैठ के हालचाल पूछना। एक दूसरा मीनिंग भी होता है to reach a certain level, यानी कि एक लेवल पर पहुंच जाना जहां पर ऑलरेडी लोग हैं। सेंटेंस देखिए, I like to catch up with my old friends. मुझे अपने पुराने दोस्तों से मिलना अच्छा लगता है। ये अभी पहले मीनिंग की बात हो रही है। दूसरा सेंटेंस देखिए, I already missed so many classes, now I have to catch up with the course. मैंने पहले ही बहुत सी क्लासेस छोड़ दी हैं, अब मुझे कोर्स को पूरा करना होगा, कैचअप करना होगा, यानी उस लेवल पर पहुंचना होगा। ये दूसरे मीनिंग की बात है। I don't know how to operate a computer but I am trying to catch up with it. मुझे कंप्यूटर चलाना नहीं आता, लेकिन मैं इसे सीखने का प्रयास कर रहा हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, I was driving so fast that he couldn't catch up with me. मैं इतनी तेज़ गाड़ी चला रहा था कि वह मुझे पकड़ नहीं पाया, यानी मेरे लेवल पर नहीं आया। तो चलिए अब देखते हैं अपना last phrasal verb cope with. Cope with का मीनिंग होता है किसी का डटकर सामना करना, मुकाबला करना। अब डटकर सामना हम किसका करते हैं? डिफ़िकल्टीज़ का करते हैं, परेशानियों का करते हैं। ऐसे ही एक हल्का सा मीनिंग होता है मैनेज करना। चलो ठीक है, हम इसके साथ ये चीज़ें मैनेज कर लेंगे। एग्जाम्पल देखिए, देखिए कोप वर्ब का मीनिंग भी यही होता है, डटकर सामना करना। तो हम केवल इतना बोलें I am able to cope, ये कंप्लीट सेंटेंस है। लेकिन हमारे पास अगर ऑब्जेक्ट है तो विद लगा देंगे, phrasal verb बन जाएगा। I am trying to cope with the difficulties, मैं कठिनाइयों का सामना करने का प्रयास कर रहा हूँ। Next, I will cope with you in any situation. मैं आपके साथ किसी भी स्थिति का सामना करूँगा। He is unable to cope with the class.
वह कक्षा के साथ चलने में अयोग्य है, यानी कि अभी क्लास में वो काफ़ी और बच्चों से पीछे है। Next, it's very hard to cope with these stubborn children. देखिए मैनेज करने का भी सेंस आ रहा है ना। इन ज़िद्दी बच्चों को संभालना बड़ा मुश्किल है, यानी कि इन स्टबर्न चिल्ड्रन के साथ मैनेज करना मुश्किल है, कोप करना मुश्किल है। यहाँ पर एक पॉइंट आपको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर आप कोप अप यूज़ करते हैं या कोप अप विद बोलते हैं तो आज ही बंद कर दीजिए, क्योंकि ग्रामर में कोप अप और कोप अप विद नाम का कोई phrasal verb नहीं है, इसका यूज़ टोटली गलत है। आप सिर्फ कोप बोलिए या फिर कोप विद। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। ये थी हमारी आज की वीडियो। अच्छी लगी है तो लाइक SHARE SUBSCRIBE कर दीजिए और COMMENT करके मुझे ज़रूर बताइए। Thanks for watching the video. जय हिंद, जय भारत।